जय माता दी। मेरे चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आँखों के आसपास अचानक से सिकुड़न आनी शुरू हो गई है, यानी कि आँखों का जो ये एरिया होता है हमारा, ये आसपास हमारे बहुत ज़्यादा झुर्रियाँ या सिकुड़न जैसी महसूस होने लगी हैं। अभी आप देख सकते हैं, जैसे कि आप मेरी आंखों के आसपास देख सकते हैं, किसी तरह की कोई सिकुड़न नहीं है, कोई दाग धब्बा नहीं, लेकिन अचानक से कभी-कभी ऐसा फेस के ऊपर महसूस होने लगता है कि यहाँ यहाँ हमारे अजीब सी सिकुड़न हो जाती है, गहरी गहरी रेखाएँ पड़ने लगती हैं, या हमारे आँखों के आसपास का एरिया एकदम ब्लैक हो जाता है, यानी कि काला हो जाता है, वो काले निशान हो जाते हैं। तो ये सब क्यों होता है, इसको हम कैसे ख़त्म कर सकते हैं, क्या लगाएं और क्या नहीं लगाएं आँखों के आसपास, ये सारी चीज़ें मैं आपको आज की इस वीडियो में समझाऊंगी और बहुत ही आसान चीज़ें आपको बताऊंगी जिसके लिए आपको बाहर से कुछ भी नहीं लाना। सारी चीज़ें आपके अपने घर में ही उपलब्ध होती हैं, बस आपको थोड़ी सी देखभाल और मेहनत की ज़रूरत है। तो आप सभी से रिक्वेस्ट है, प्लीज़ वीडियो को पूरी सुनिएगा। अगर आंखों के आसपास आपको ऐसा महसूस होता है कि बहुत ज़्यादा गहरी गहरी बोलते समय सिकुड़न होती है, या अचानक ही आपको ऐसे पास से देखने पर महसूस होता है कि आपके यहाँ पर बहुत गहरी गहरी सिकुड़न या दरारें सी पड़ गई हैं, या झुर्रियाँ जैसी महसूस होती हैं, या ऐसा महसूस होता है स्किन एकदम से डल हो गई, निर्जीव सी होने लगी है आंखों के आसपास की स्किन, और एकदम से वहाँ पर काले काले आपको निशान दिखने लगे हैं, तो उसके लिए आपको बहुत ही बेहतरीन चीज़ें यहाँ पर मैं बता रही हूँ। सबसे मेन चीज़ तो अपनी आंखों के आसपास सबसे पहले आप एलोवेरा की एक पूरी लेयर लगा दीजिए। एलोवेरा को आप लीजिए, आधा चम्मच एलोवेरा लीजिए, उसको बहुत अच्छी तरीके से अपनी हथेली पर रख के ऐसे उंगली से फेंटिए। उसके बाद में एक लेयर आंखों के आसपास अपने आप लगा दीजिए उंगली से। अगर ये एलोवेरा जेल नेचुरल यानी कि प्लांट से निकाला हुआ होगा तो बहुत ही बेहतरीन रिजल्ट देगा ये। अगर प्लांट आपके यहाँ नहीं है तो आप रेडीमेड एलोवेरा भी ले सकती हैं। अब इसको आप अपनी आंखों के ऊपर लगा रहने दीजिए आसपास। अब मैं आपको यहाँ पर एक बहुत ही बेहतरीन लेप बता रही हूँ, उसको आप नियमित अपनी आंखों के ऊपर लगाइएगा। इससे बहुत जल्दी आपके आंखों की ये जो सिकुड़न होने लगी है, झुर्रियाँ आने लगी हैं आसपास, आंखों के आसपास की जो स्किन सिकुड़ने लगी है या जो काले घेरे होने लगे हैं, ये पूरी तरीके से ठीक हो जाएंगे। आपको क्या करना है, आपको लेना है आधा चम्मच एकदम गाढ़ा ताज़ा दही, यानी कि वो एकदम टुकड़े वाला दही होना चाहिए, उस दही में बिल्कुल भी पानी नहीं होना चाहिए। इसी में आपको लेनी है आधा चम्मच दूध की मलाई। दूध आप गर्म कर लीजिए, ठंडा होने के लिए फ्रिज में रख दीजिए। आजकल तो इतनी ठंडक है, वैसे भी आप बाहर रख देंगे तो भी अच्छी मलाई पड़ जाती। तो आधा चम्मच आपको वही मलाई चाहिए। उसी में आपको आधा चम्मच कॉफ़ी पाउडर मिलाना है और इसी में आपको आधा चम्मच एलोवेरा जेल मिक्स कर देना है। दो चुटकी आप हल्दी इसी में डाल दीजिए और इसी में एक चौथाई चम्मच आप शहद मिला लीजिए। सारी चीज़ों को आप बहुत अच्छी तरीके से मिक्स कीजिए, अपनी उंगली से ही बहुत अच्छी तरीके से जल्दी जल्दी फेंटते हुए एक से डेढ़ मिनट इसको फेंटिए ताकि ये बहुत अच्छी तरीके से एक दूसरे में सारी चीज़ें एकदम मिक्स हो जाएं।
जब ये बहुत ही बेहतरीन एक एकदम चिकना सा लेप बन जाएगा फेंटते फेंटते, उसके बाद में आप जो आपने एलोवेरा अपनी आँखों के आसपास लगाया था उसको आपको धोना नहीं है, उसी के ऊपर से आप अपनी ये सारी चीज़ें जो आपने मिला के एक लेप तैयार किया है, ये लेप आप उसी एलोवेरा के ऊपर से लगा दीजिए। अब ये लेप मैंने आपको अपनी आँखों के लिए तैयार कराया है। अगर आप चाहें अगर आप चाहें तो इसको पूरे अपने चेहरे के ऊपर आप लगा सकते हैं। इससे क्या होगा, आपके चेहरे की स्किन साफ़ होगी, रंग साफ़ होगा, चेहरे पे चमक आएगी और जो आँखों के आसपास का एरिया डल हो गया है, सिकुड़न आने लगी है, झुर्रियाँ आने लगी हैं, आँखों के काले घेरे, ये सारी चीज़ें धीरे धीरे करके एकदम ख़त्म हो जाएंगी। और इससे इस चीज़ का कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं होने वाला है। इससे आपकी स्किन को, आपके चेहरे को, आपकी आँखों को किसी तरह का कोई भी नुकसान नहीं होने वाला है और दिनों दिन आपकी स्किन निखरती चली जाएगी और जो आपकी ये समस्याएं हैं पूरी तरीके से एकदम ख़त्म हो जाएंगी। आप देखिएगा, जब आप तीन से चार बार इस चीज़ को यूज कर लेंगे, इस लेप को, उसके बाद आपको जब आप पहली बार धोएंगे आपको फ़र्क तभी महसूस होगा, लेकिन जब तीन से चार बार आप ये लेप लगा लेंगे उसके बाद में आपको खुद अपने चेहरे पे, अपनी आँखों के आसपास जो निखार, जो चमक महसूस होगी, उससे आपको खुद अंदाज़ा हो जाएगा कि ये कितना इफ़ेक्टिव, कितना बेहतरीन, कितना अच्छा फेस पैक है, कितना अच्छा ये लेप है। तो उम्मीद करती हूँ वीडियो आपको समझ में आई होगी। अगर वीडियो काम की लगती है तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इस वीडियो को पहुँचाइएगा, शेयर कीजिएगा। नमस्कार, धन्यवाद।